सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और दबाईए इस बेल आइकन यानी घंटी को और पाएं लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हेल्थ जागरण में मेरा नाम है शालिनी और अभी आप देख रहे हैं म्यूटिशन ग्यान दोस्तों अधिकतर लोगों के दिन के शुरुआ चाय पीकर ही होती है लेकिन यदि आप आपके दिन के शुरुआ साधरान चाय की जगा अध्रक के चाय से करेंगे तो आपको भरपूर स्वाद के साथ सेहत के भी कई फाइदे मिलेंगे अध्रक के चाय ठंड में अकसर पी जाती है क्योंकि यहां सर्दी में होने वाली बिमारियों से राहत दिलाती है अध्रक के चाय को दवाई के रूप में भी पी सकते हैं क्योंकि इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी, एंटी बैक्टिरियल और एंटी ऑक्सिडेंट गुर्ण प सिर्दर्द में राहत मिलती है अध्रक में एंटी इंफ्लेमेटरी गुर्ण होता है जो माईग्रेन के दर्द से भी छुटकारा दिलाता है जब भी आप चिंता से गीरे हो और आपका सिर्दर्द कर रहा हो तो एक कप अध्रक की चाय बनाकर पी लें आपको आराम महसूस हो अध्रक शरीर में गर्मी पहुँचाता है जिससे सर्दी जुखाम कम हो जाता है ठंडी के दिनों में सर्दी जुखाम की समस्या बहुत आम होती है ऐसे में अध्रक की चाय पीने से राहत मिलती है अद्रक कॉर्टिसॉल का उत्पात करता है जो पेट की चर्वी को कम करने में सहायक होता है यहाँ फैट को पचाने में मदद करता है जिसे शरीर में फैट जमा नहीं होता है कई बार आप बस या कार में सफर करते हैं तो आपको मतली की समस्या होती है ऐसे में घर से निकलने से पहले ही अद्रक की चाई पी कर निकले इसमें मौजूद एंटी माइक्रोबियल और एंटी इंफ्लेमेटरी कुण किड्नी की संक्रमण के उपचार में सहायक होते है अद्रक की चाई पीने से आपकी पाचन शक्ती बहतर होती है या खाने को पचाने तथा कबज के लिए बहुत फाइदिमद है यदि आपने बहुत ज़्यादा खा लिया है तो अद्रक की चाई का सेवन करें आपको काफी राहत महसूस होगी नमबर साथ रक्त संचार को बढ़ाए अद्रक में मौजूद विटामिन्स, मिनरल्स, अमीनो एसिड रक्त संचार बढ़ाने में सहायक होते हैं रक्त संचार सही होने से आपको हिर्दे संबंदित बिमारी होने का खत्रा कम हो जाता है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आप नए हैं तो हमारे इस चैनल हेर्थ जागरन को सब्सक्राइब कर लीजिए फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में तब तक के लिए स्वस्त रहिए और खुश रहिए